नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 12 जुलाई 2022 मंगलवार के दिन है और आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष आज चतुर्दशी तिथि है और नक्षत्र है आज मूल। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहेगी धनु राशि पर। आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा शाम पाँच बजकर एक मिनट से लेकर शाम छः बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत न करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज बहुत बड़ी गुड न्यूज मिलेगी क्योंकि आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज आपको किसी खास व्यक्ति से मुलाकात करने का मौका मिलेगा। करियर में सुधार देखने को मिलेगा। जो अनसुलझे मुद्दे थे आज वो भी सुलझते हुए नजर आएंगे। स्टाफ के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आपको अपने उच्च अधिकारियों का सपोर्ट और आपके कार्यों की प्रशंसा मिलेगी, सहयोग की प्राप्ति होगी। आज के दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। क्योंकि आज मंगलवार का दिन है, इसलिए भगवान बजरंगबली की पूजा पाठ और आराधना करके दिन की शुरुआत करें तो मिथुन राशि के जातकों आपको कष्टों से छुटकारा मिलेगा। अगर कर्जों से परेशान हैं, शत्रुओं से पीड़ित हैं, तो आज आप एक मीठा पान का बीरा और लाल सिंदूर जरूर आप चढ़ाएं तो इससे अति प्रसन्न होते हैं बजरंगबली और उनकी कृपा प्राप्त होगी। आज हनुमान चालीसा सुंदरकांड का पाठ जरूर करें। आज आपको मिथुन राशि के जातकों सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट आज आपको खुशखबरी गुड न्यूज़ मिलेगी। बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर, साथ ही साथ प्रमोशन को लेकर नौकरी में, साथ ही किसी बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकते हैं। साथ ही अगर आप किसी नए जॉब के लिए, नई नौकरी के लिए अप्लाई किए थे तो उसमें आपको बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या फिर सरकारी क्षेत्र हो, निश्चित तौर पे आपको गुड न्यूज़ जरूर प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपके करीबी रिश्तेदारों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आपको नौकरी में सुधार देखने को मिलेगा, तरक्की मिलने के योग बन रहे हैं। कारोबार में विशेष अवसर प्राप्त होंगे, साथ ही धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। अनेक क्षेत्रों से आपको लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य रुके हुए थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। आज महत्वपूर्ण सफलताएं भी मिलेंगी। आज आपके कार्यों में वृद्धि होगी और साथ ही बिजनेस व्यापार में कुछ महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। साथ ही रुका हुआ फंसा हुआ धन को लेकर भी गुड न्यूज प्राप्त होगी। आज ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी। ऋण कर्ज उतारते नजर आएंगे। हालांकि नए सिरे से किसी से ना लें, किसी को देना, किसी अजनबी व्यक्ति पर भरोसा ना करें। और आज आपको जो भी निर्णय लेना है, जो भी फैसला लेना है, खुद का लेना होगा। आज आप जमीन प्रॉपर्टी से लेकर या फिर फाइनेंशियल प्लानिंग को लेकर कुछ महत्वपूर्ण प्लानिंग कर सकते हैं। भविष्य की योजनाओं पर काम कर सकते हैं आज मिथुन राशि वाले जातकों।
आज आपके दिनचर्या में बदलाव आएगा, सोच में बदलाव दिखेगा। आज आप कई क्षेत्रों में आज आप यानी कि बदलाव ला सकते हैं। साथ ही साथ आज आप घरेलू जीवन में काफ़ी व्यस्त रहने वाले हैं, कामकाज के मामले में काफ़ी व्यस्त रहने वाले हैं, भागदौड़ बनी रहेगी। आज आपको कुछ ही किसी इम्पोर्टेंट काम के लिए विदेश की यात्राएं भी करनी पड़ सकती है या दूर दराज की यात्राएं करनी पड़ सकती है। वह करियर से रिलेटेड भी हो सकती है, बिजनेस व्यापार से भी संबंध रख सकती है। अपने बिजनेस व्यापार को बढ़ाने के लिए मिथुन राशि वाले जातकों आप पूरा प्रयास करते नजर आएंगे। साझेदारी में अगर बिजनेस व्यापार करते हैं तो भी बहुत बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी, क्योंकि यहाँ पर एक दूसरे का सपोर्ट प्राप्त होगा, एक दूसरे का साथ मिलेगा, एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे। तो देखिए आपस में तनाव खत्म होंगे, आपस में मतभेद जो थे यानी कि साझेदारी में वो भी खत्म होंगे और पारदर्शिता रखना होगा। साझेदारी में आपको ईमानदारी के साथ आगे बढ़ना होगा, तभी बेहतर आपका बिजनेस व्यापार चलेगा। आज आपका मिथुन राशि वाले जातकों पारिवारिक जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा। परिवार में भी खुशियों का माहौल देखने को मिलेगा। परिवार में आपको धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कुछ अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। आपके कार्यों में जो अभी तक प्रसिद्धि नहीं मिल पा रही थी वो प्रसिद्धि प्राप्ति होगी। तो दिनचर्या में जैसे बदलाव दिख रहा है वैसे भी पारिवारिक जीवन में भी बदलाव दिखेगा और साथ ही आपके घर में खुशियाँ छाई रहेंगे, क्योंकि शुभ मंगलकार कथा वार्ता हो सकती है। अच्छे कार्यों में प्रसिद्धि प्राप्ति होगी। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। मिथुन राशि वाले जातकों बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। उचित निर्णय लेने में सक्षम रहेंगे। माता पिता के सेहत में धीरे धीरे सुधार होगा। माता पिता के साथ काफ़ी बेहतर संबंध मधुर बने रहेंगे और किसी नए कार्यों के लिए आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती है। तो बैंक बैलेंस भी बढ़ेगा और साथ ही साथ धन खर्चों में थोड़ी सी आपको कमी तो देखने को मिलेगी, लेकिन घर की ज़रूरत की चीज़ें आप खरीद सकते हैं, उस हिसाब से आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि वाले जातकों धन संपत्ति का लाभ हो रहा है, लेकिन खर्च भी बढ़ रहे हैं, साथ ही आमदनी के स्रोत भी बढ़ेंगे, उसी के हिसाब से आपका दिनचर्या चलेगा। और आज जीवन साथी से कहा जाए तो जीवन साथी से संतान को लेकर बहुत बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी। साथ ही साथ आज मिथुन राशि आपको जीवन साथी आज आपको कुछ उचित सलाह दे सकते हैं। उनके सलाह के अनुसार अगर आप काम करते हैं तो आज आपको सफलता मिलेगी। हालांकि अभी तक जो मतभेद चल रहे थे वो दूर होंगे, आपस में तनाव की स्थितियां कम होती नजर आएगी, एक दूसरे को समझ पाएंगे और एक दूसरे के साथ काफ़ी इंजॉय मौज मस्ती करते नजर आएंगे। घूमने फिरने जा सकते हैं, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, ज्वेलरी सोने चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण गिफ्ट दे सकते हैं अपने जीवन साथी को। किसी बर्थडे पार्टी में शामिल होने का मौका मिलेगा, एंजॉय करेंगे और साथ ही साथ किसी धार्मिक यात्राओं पर जा सकते हैं। धार्मिक यात्रा यानी कि घूमने फिरने का मन बना सकते हैं, घर परिवार के साथ भी जा सकते हैं, पारिवारिक फैमिली के साथ आप कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। तो आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है।
आज मिथुन राशि को स्थितियाँ काफ़ी बेहतरीन होने वाली है। साथ ही आज जीवन साथी से सहयोग की प्राप्ति होगी, उनसे, उनके साथ आज आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। संतान आज आपका कहना मानेंगे, संतान की तरक्की से भी आपका मन काफ़ी हर्षोल्लासित रहेगा। समाज में इससे आपकी प्रतिष्ठा और लोकप्रियता बढ़ेगी, समाज में एक अलग आपकी पहचान बढ़ेगी और साथ ही कुछ अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। साथ ही धन संपत्ति में लाभ होगा, अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। मिथुन राशि के जातकों निश्चित तौर पे प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बीतेगा और मतभेद आपस में दूर दूरियां मिटेंगी। सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़ सकते हैं, दूर रहते हैं तो, और फ़ोन के माध्यम से भी जुड़ाव लगाव बनाए रखेंगे। साथ ही मिथुन राशि वाले जातकों निश्चित तौर पर कहा जाए तो आज स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ मिलेगी। किसी बड़े संस्था में दाखिला लेने के लिए प्रयासरत जो थे अभी तक, अब आपका बिल्कुल इतिहास बदलेगा, बिल्कुल ही बदलाव देखने को मिलेगा। तो बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे। विदेश में अगर जाना चाहते हैं पढ़ाई लिखाई के लिए तो विदेश जा सकते हैं, वहाँ पर भी सफलता प्राप्त होगी, नए अवसर प्राप्त होंगे, कार्यों में प्रसिद्धि प्राप्ति होगी। तो मिथुन राशि को शिक्षा का स्तर काफ़ी बेहतर होगा, कंपटीशन प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने का मौका मिलेगा। इंटरव्यू में पास होने के साथ साथ आज उपलब्धियां प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, खान पीन की चीज़ों में परहेज करें, बाहर की चीज़ें तैलीय चीज़ों से परहेज करें तो स्वास्थ्य का थोड़ा सा नरमी थोड़ी सी देखने को मिलेगी। हालांकि स्वास्थ्य कोई खास दिक्कत नहीं रहेगी, स्वास्थ्य बेहतर होगा, लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे और कुछ अच्छे अनसुलझे मुद्दे जो नहीं सुलझ पा रहे थे वो सुलझेंगे। पेंडिंग कामों को पूरा करने का प्रयास करेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करने का आज के दिन प्रयास करेंगे। तो आज के दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है, विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो रही है मिथुन राशि वाले जातकों। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर यानी कि नीला और भाग साथ निभा रहा आपका तकरीबन 82%। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को आप अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल से जुड़ने के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।